Algebra class 6 से स्टार्ट हो जाता है और बहुत सारे बच्चों को समझ में नहीं आता कि ये टॉपिक की क्या ज़रूरत है, हम algebra क्यों पढ़ रहे हैं। Algebra जो है ना वो आप बचपन से ही कर रहे होते हो मेंटल कैलकुलेशन के रूप में। तो जो मेंटल कैलकुलेशन आप डेली लाइफ में यूज़ करते हो ना वो algebra ही है। बस जब उसको किताब में आप एक्स वाई पी क्यू इस तरह के variables के साथ सम सॉल्व करते हो तो आप कहते हैं कि हाँ हम algebra कर रहे हैं, बट सबकॉन्शियस माइंड में आप हर टाइम algebraic कैलकुलेशन करते हैं। सपोज़ आप सब्जी की दुकान पे गए तो वहाँ पे जो सब्जी वाला है उसकी सब्जियों का रेट फिक्स होता है, राइट। अगर उसके पास अनियन है, मैं सब्जियों के नाम लिख रही हूँ, ओके, पोटैटो है, आलू, प्याज और कुछ टमाटर भी हैं उसके पास, ठीक है, टोमेटो है। तो उसने अगर अनियंस का रेट रखा है फिफ्टी रुपीज़ पर केजी, प्याज तो आपको पता है बहुत महंगे हो गए हैं, और पोटैटो है थर्टी रुपीज़ पर केजी, चलो रुपीज़ भी लगा देते हैं, और टोमेटो जो हैं वो हैं बीस रुपये किलो, ओके। तो ये उसकी दुकान पे सब्जियां हैं तीन, जिसके रेट उसने फिक्स किए हैं। अब पहला जो कस्टमर आता है, अगर उसने दो किलो लिए प्याज, दो किलो अनियन लिए और तीन किलो लिए उसने टमाटर, तो दुकानदार कैसे कैलकुलेट करता है? और आप भी अगर जाएं दुकान पे और अपना बिल चेक करें तो आप कैसे कैलकुलेट करते हो? आप करते हैं टू इंटू फिफ्टी, क्योंकि आपने दो किलो प्याज लिए हैं तो पचास को दो से मल्टीप्लाई करेंगे, और फिर टमाटर आपने लिए हैं तीन किलो तो आप कर देंगे थ्री इंटू ट्वेंटी, ओके, और फिर आपका बिल आ जाएगा हंड्रेड प्लस सिक्सटी, एक सौ साठ रुपये। तो दुकानदार को आप एक सौ साठ रुपये देंगे। बट चलिए मानते हैं कि एक और कस्टमर आया उस दुकान पे और उस कस्टमर ने ली कुछ और सब्जियां। उस कस्टमर ने क्या लिया, उसने लिए तीन किलो आलू, ओके, थ्री के जी पोटैटो और वन के जी टोमेटो, एक किलो टमाटर। तो अब उसका बिल कैसे बनेगा? तीन को वो मल्टीप्लाई करेगा तीस के साथ और एक किलो टमाटर है तो बीस रुपये, तो ये आपका बन गया नाइन्टी प्लस ट्वेंटी, एक सौ दस रुपये का बिल। अब इसमें अगर आप ध्यान से देखें तो क्या फिक्स है और क्या बदल रहा है।
सब्जियों के रेट आपने नोटिस किया कि फिक्स्ड है, चाहे कोई भी कस्टमर आए, दुकानदार ऐसे तो नहीं कर रहा कि आलू का रेट प्याज की जगह लगा दिया और प्याज का टमाटर की जगह, ऐसा तो बिल्कुल नहीं है। रेट जो है वो एकदम फिक्स है, कांस्टेंट है, राइट। तो ये वर्ड आप देखते हैं ना algebra में, कांस्टेंट। और क्या बदल रहा है? क्वांटिटी, क्योंकि हर कस्टमर की अपनी रिक्वायरमेंट है तो वो उसके हिसाब से सब्जी खरीद रहा है। तो हर बार जो बिल बनता है वो क्वांटिटी के हिसाब से बनता है। तो हमारा वेरिएबल क्या हो गया? क्वांटिटी। तो जो क्वांटिटी है वेरिएबल है और प्राइस या रेट है वो है कांस्टेंट। तो algebra क्या है? Algebra वो ब्रांच है मैथमेटिक्स की जो कांस्टेंट और variables के साथ डील करती है। अननोन क्वांटिटीज़ को फाइंड आउट करने के लिए हम algebra यूज़ करते हैं। तो यहाँ तो दुकानदार बिना एक्स वाई यूज़ किए या फिर आप बिना कोई वेरिएबल पी क्यू ऐसे फॉर्मूले के रूप में यूज़ किए, बट आप मेंटल कैलकुलेशन के साथ कैलकुलेट कर रहे हो, तो algebra तो आपके साथ चल रहा है शुरू से।